हेलो दोस्तो, मैं आज आप लोगों को ये बताऊंगा कि शुरुआत में जब आप फ्रेशर होते हैं और किसी साइट पर आपको काम करने का मुखा मिलता है तो शुरुआत में लोगों को ये पता नहीं होता है कि कहां से मैं काम सीखना शुरू करूँ सबसे पहले आपको कितने इंच होते हैं एक मीटर में कितने में होते हैं और इन सबका को रिलेशन आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए यानि इन चीजों का आप अपने घर पर अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं ठीक है दोस्तों जब आपको यह चीज सब कुछ सही से आ जाए तो दूसरा सबसे इंपोर्टेंट चीज है ड्राइंग इस्टेडी जब आप साइट पर जाए तो आप एक बार ड्राइंग स्टेडी सीखना शुरू कर दे यानि का जो भी साइट पर एवलेवल ड्राइंग है उसको देखिए उसको स्टेडी करने का कोशिश कीजिए अपने से पूछिए इस प्रॉब्लम को किस तरह सॉल्व करें यह चीज मुझे समझ भी नहीं आ रहा है यह चीज बता दीजिए जब आप थोड़ा भूद ड्राइंग स्टेडी करना सीखने लगें तो फिर नमबर आता है दोस्तों बिल्डिंग लियाउट की चूंकि बिल्डिंग लियाउट भी बहुत इंपोर्टन चीज है क्श्टंक्शन वर्क में क्योंकि अगर आपको कोई कॉलम कास्टिंग करना है कोई बीम कास्टिंग करना है कुछ भी कास्टिंग करना फुटिंग कास्टिंग करना तो सबसे पहले उसका पोजिशन और उसका डैमेंशन मार्किंग करना जरूरी होता है जहां पर उसको कास्टिंग करना किया जाता है एक तो यह चीज़ को हम लियाउट कहते हैं तो य यहां से आप स्युरू कर सकते हैं सिखना इसके बाद जब आप बिल्दिंग लियाओट सिखना शुरू थवाबुत आपको आ जाए फिर आप क्वाइंटिटी कल्कुलेशन पर ध्यान दे सकते हैं यानि कि कहीं अगर कश्ट्रक्शन चला है कोई फुटिंग कास्टिंग चला चला है कि जो आपको फुटिंग है तो उसका डिमेंशन और फिर अगर शेट्लिंग लगा तो बपर तरीकए से लगा हुआ है या नहीं उसमें कवर बलॉक साही तरीके से लगा हुआ है या नहीं और वहुत सारी चीज़ेशन ने जो चेकलिसट के अंतर रहा है ठीक है दोस के लिए यानि अगर आप कोई बिल्डिंग बना रहा है इसमें को फुटिंग होता है कॉलम होता है बीम होता है तो इनमें कितना बार यूज हो रहा है और जो भी बार लगेगा वह किस शेप का होगा और उसका अलग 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 शेप क्या डिमेंशन होगा यह सब चीजे हम उस हिसाब से जो भी आपको लेवलिंग मेथड वहां पर हो रहा है उसको आप सीखने का कोईशी कीजिए हो सकता है अगर पॉसबल हो तो दोनों चीज आप अच्छे तरीके से सीख सकें दोस्तों इसके बाद नमबर आता है जब आप यह सब चीजें सीख जाए तो फिर जो अच्छ का नमबर आ फ लेवर होते हैं तो सब्सक्रीख के सब्सक्राइब करना जाए और उसको इसको चाहिए खतं आनि इसको कंप्लीट करना अच्छाइए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं